राधे राधे, जय सिया राम दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं एक नैनो माइक्रो कैप कंपनी के बारे में, जिसका मार्केट कैपिटल मात्र एक सौ छप्पन करोड़ रुपए है। इस कंपनी की बात करें इससे पहले स्क्रीन पे एक डिस्क्लेमर है, वो आप देख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो वीडियो मैं भविष्य में डालूं वो आपको आसानी से और जल्दी से मिल जाए। कंपनी का नाम है Keltech Energies Limited. ये कंपनी इंडस्ट्रियल एक्सप्लोजिव का मैन्युफैक्चरिंग करती है और मार्केट के अंदर डायरेक्टली सेल करती है। ये मात्र एक सौ छप्पन करोड़ रुपए की कंपनी है। स्टॉक का पी है तेरह, जो बहुत ही महँगा नहीं है। कंपनी डिविडेंड भी देती है, लेकिन इतना बड़ा कोई डिविडेंड नहीं देती है। आर ओ सी बीस है, आर ओ ई पंद्रह है, जो बहुत ही अच्छा माना जाएगा एक छोटी कंपनी के लिए। ये company packaged emulsion explosive, packaged water gel explosive, bulk emulsion explosive और टेक्निकल सर्विसेज वगैरह प्रोवाइड करवाती है। मेनली ये कंपनी है जो एक्सप्लोजिव के अंदर अपना काम करती है। अगर हम बात करें इस कंपनी के रेवेन्यू में कि कौन-कौन से एरियाज से या कौन-कौन सी ज्योग्राफी से इस कंपनी को कैसा रेवेन्यू आता है, तो इंडिया से जो रेवेन्यू है वो 94% कंट्रीब्यूट करता है इसके टोटल रेवेन्यू में। एक्सपोर्ट से सिर्फ 6%। तो ये कंपनी मेनली डोमेस्टिक प्ले है। अगर मैं बात करूं सेगमेंट वाइज तो एक्सप्लोजिव सेगमेंट है, ये टोटल रेवेन्यू के अंदर 80% कंट्रीब्यूट करता है और जो पैरालाइट है वो 20% रेवेन्यू है वो कंट्रीब्यूट करता है टोटल रेवेन्यू के अंदर। अब अगर बात करूं कि ये कंपनी कौन-कौन से एरियाज में अपनी एक्सपर्टीज रखती है, तो ये कंपनी है टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करवाती है low temperature cryogenic insulation, LNG, ethylene, propylene, butane, propane, ethane, ammonia, cold boxes and other cryogenic equipment. Cryogenic equipment वगैरह या जैसे रॉकेट हैं, सैटेलाइट लॉन्च होते हैं, मिसाइल्स हैं, उसमें क्या होता है कि स्पेस की बहुत बड़ी समस्या होती है। कम स्पेस, स्पेस के अंदर आपको बहुत सारी चीजें अकोमोडेट करनी होती हैं और ऐसा उनको आइटम्स ये प्रोडक्ट्स ये जो कम स्पेस को कवर करें और उनको जो डिस्टेंस है वो ज़्यादा ट्रेवल करवा दे, उनको थ्रस्ट है जो पावर मिलनी चाहिए बर्निंग से वो ज़्यादा दूरी तक उनको प्रोवाइड करवा दे। तो इस क्षेत्र के अंदर बहुत सारे एंट्री बैरियर्स हैं। ऐसी, ऐसा नहीं है कि कोई भी कंपनी आए ओपन किए और आप अपना कारोबार करने लगे, तो इसके अंदर बहुत सारा समय लगता है स्टेबलाइज होने में इस क्षेत्र के अंदर और बहुत सारे रिस्क हैं। अगर हम बात करें इस कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की, तो कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो 1.08 लाख मैट्रिक टन पर एनम की एक्सप्लोजिव मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है और 8,400 मैट्रिक टन, टन पर एनम की पैरालाइट की कैपेसिटी है मैन्युफैक्चरिंग की। अब अगर हम बात करें इस कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स कहाँ कहाँ हैं, तो अक्रॉस द इंडिया है, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में।
सीलो यूनिट्स इस कंपनी की हैं आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ में। सीलो यूनिट्स उनको बोलते हैं जहां पे कंपनी अपना प्रोडक्ट्स है उनको स्टोरेज कर सकती है। इस क्षेत्र में है क्या कि अभी जो गवर्नमेंट है वो डिफेंस के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और गवर्नमेंट का विजन है कि हम एक्सपोर्ट बहुत मैक्सिमम करें और हम इंपोर्ट ना करें। तो इंपोर्ट को गवर्नमेंट है वो मिनिमाइज करना चाहती है ताकि जो पैसा है वो देश का पैसा वो बाहर ना जाए और आने वाले टाइम पे गवर्नमेंट का जो मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट है उसके हिसाब से बहुत सारी ऐसी इंडियन कंपनीज हैं जो इन हाउस हैं, वो हर चीज़ का प्रोडक्शन कर रही हैं और आने वाले टाइम पे यहाँ की जो इंडियन कंपनीज हैं वो विदेशों में अपना सामान है वो बेचेंगी, एक्सपोर्ट करेंगी। ये कंपनी है, ये कंटिन्यूसली are N D पे भी अपना फोकस करती है और जो कंपनी are N D पे एक्सपेंडिचर करती है तो ऐसा देखा गया फास्ट के अंदर पिछले कई सालों में देखा गया कि जो कंपनी are N D पे एक्सपेंडिचर करती है तो वो आने वाले 10 से 15 साल में बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न अपने इन्वेस्टर को कमा के देती है। ये कंपनी are N D पे 0.21% टोटल टर्नओवर का इसने खर्च किया था। उससे क्या होता है कि are N D अगर जितना ज़्यादा फोकस करती है तो उससे जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से प्रोडक्ट का डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग करती है, जिससे कस्टमर है वो ज़्यादा से ज़्यादा आते हैं और कंटिन्यूसली कंपनी के साथ में जुड़े रहते हैं। अब अगर हम बात करें इस कंपनी के फाइनेंशियल डेटा की, तो कंपनी के फाइनेंशियल डेटा है वो कंटिन्यूसली सेल्स इसकी इंक्रीज हो रही है। 2014 में 155 करोड़ थी जो बढ़ गई अभी पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए हो गई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो 12 करोड़ रुपए था, 26 करोड़ रुपए अभी 2023 में है। मार्जिन है वही 4 से 10% के बीच में है, तो यहाँ से अभी डाउन होने के चांसेस हैं वो मार्जिन के वो कम है, रिस्क कम है डाउन होने का। तो यहाँ से मार्जिन जैसे जैसे इंक्रीज होंगे वैसे वैसे इस कंपनी के लिए एक बहुत ही अच्छी चीज है और प्रॉफिट पे वो डायरेक्टली इंपैक्ट करेगा और इन्वेस्टर को भी वो अच्छा पैसा कमा के दे सकती है। डिविडेंड भी कंपनी दे रही है कंटिन्यूसली, इस कंपनी का ईपीएस बढ़ रहा है। नेट प्रॉफिट है वो 2014 में 6 करोड़ रुपए था, वो भी बढ़ के 12 करोड़ रुपए हो गया। तो इस कंपनी के फाइनेंशियल डेटा को अगर हम स्टडी करें तो इसमें कोई नेगेटिव चीज यहाँ पे दिखाई नहीं देती है। अब अगर हम बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की, तो प्रमोटर हैं वो 54 परसेंट, चौवन परसेंट के आसपास में होल्डिंग है वो इस कंपनी में ओन करते हैं और पब्लिक होल्डिंग है वो 45 परसेंट के आसपास है। जैसे जैसे कंपनी की साइज बढ़ती जाएगी वैसे वैसे डी I S है या एफ I S है वो इस कंपनी में इंटरेस्ट दिखाना शुरू करेंगे और जैसे जैसे वो स्टेक पिकअप करेंगे तो उसकी वजह से कंपनी की जो ग्रोथ है वो तीव्र गति से यहाँ से बढ़ने की संभावना है।
मैनेजमेंट का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बहुत ही एक्सीलेंट है, बहुत ही अच्छा मैनेजमेंट है। अब अगर हम बात करें डेबिट टू इक्विटी रेशियो की तो 0.38 है, जो कंफर्टेबल जोन में है। प्रमोटर का कोई भी प्लेस शेयर नहीं है। कंपनी की जो रिजर्व्स हैं वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, लॉन्ग टर्म बोरोविंग्स कम हो रही हैं, फिक्स्ड असेट्स हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं। तो ये कंपनी के लिए बहुत ही अच्छे साइंस है, बहुत बढ़िया चीज़ है। कंपनी का जो इन्वेस्टमेंट है वो लगभग 10 करोड़ के आसपास कंपनी का इन्वेस्टमेंट है। इस कंपनी में एक ही मुझे रिस्क दिखाई देता है, बहुत ही छोटी कंपनी है, इक्विटी बहुत छोटी है, नैनो माइक्रो कैप कंपनी है, यही एक इसमें रिस्क है। तो अगर आप इसमें अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो पहले तो अपने एक फाइनेंशियल एडवाइजर की राय ले लें, आप इस कंपनी के बारे में स्टडी करें, उसके बाद में आप कम क्वांटिटी में इस कंपनी के शेयर खरीदें और लंबे समय तक इस कंपनी के शेयर हैं वो पोर्टफोलियो में होल्ड करके रखें। ये कंपनी के सामने बहुत ही बड़ी ग्रोथ पोटेंशियल अवेलेबल है। ये कंपनी आपको कई गुना रिटर्न यहाँ से कमा के दे सकती है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होंगी और आपके काम भी आएंगी। वीडियो को शेयर और लाइक करना न भूले। राधे राधे, जय श्री राम।